बाई और वेहनों नमस्कान देश की हालत आपसे बहतर कौन जानता है आप हिंदुस्तान के भविश्य हो और आपको भविश्य आज दिख रहा है को रोना आने से पहले मैंने कहा कि तुफान आने वाला है फेबरिरी में कहा त्यारी कीजिए सरकार ने मेरा मज़ा कुड़ाया जब तुफान आया मैंने फिर सुजार दिया युवाओं के भविश्य के लिए आपको तीन काम करने होंगे पहला हर गरीब व्यक्ति के बैंक अकाउंट में निया योजना जैसा डायरेक्ट पैसा डालिए दूसरा जो हमारे स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्रीज हैं वो हमारी रीड की अर्डी है वो युवाओं का भविश्य है उनकी रक्षा कीजिए उनकी मदद कीजिए और तीसरा जो हमारी स्ट्रटीजिक इंडस्ट्रीज है उनको समाल लिए उनको प्रटेक्ट कीजिए कुछ नहीं किया उल्टा नरेंद्र मोदी जी के चुने हुए 15-20 दोस्तों उन्होंने लाखों करोड रुपे कर्जा माफ और टैक्स प्रेक्ट रिख दिया और आज मैं प्रधान मंत्री से कहना चाहता हूँ प्रधान मंत्री जी हिंदुस्तान का युवा आपकी ओर देख रहा है आपने हिंदुस्तान की अर्विवस्ता को नश्ट कर दिया आपने इनका भविश्य बिगार दिया आज भी आप तीन काम कर सकते हो पहला गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में सीधा पैसा डालिए दूसरा रीर की हड़ी को बचाइए small and medium businesses की रक्षा कीजिए उनको पैसा दीजिए और तीसरा यह जो आप privatization करते हैं अपने मित्रों को यह जो हमारे public sector की companies आप पकड़ाते हैं यह बंद कीजिए आज भी आप यह काम कर सकते हैं युवा आपकी और देख रहा है आप देश के प्रधान मिंत्रियों आप चुप क्यों हो गया कुछ बोलिए आप बहुत दिनों से आपने कुछ बोला नहीं ना अर्द्रीवस्ता के बारे में आप बोलते हैं ना चाइना के बारे में आप बोलते हैं कुछ बोलिए देश आपकी और देख रहा है